कहते हैं ना, अंधेरी रैन में रस्सी भी सांप, कुछ वैसा ही हो रहा है। नया नवेला Finland नाटो का मेंबर बना और नाटो के मेंबर बनते ही नाटो ने उसके साथ क्या किया है? दो घंटे की दूरी, आखिर नाटो क्या नया युद्ध शुरू कर रहा है? नाटो की मर्जी क्या पूरी हो गई है और नाटो ने शुरुआत कर दी है। जानेंगे रूस के साथ नाटो ने ऐसा क्या किया है। पचहत्तर सौ सैनिक, इसके अलावे एक हजार गाड़ियां और भी बहुत कुछ उतर गया है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत की रफ्तार ने दुनिया को हैरान कर दिया है। खास तौर पर यूरोप, China और अमेरिका परेशान हो गए हैं। भारत की आंधी में उड़ रहे हैं सब। पांचवा पोजीशन हासिल कर लिया भारत ने। जानेंगे कुछ दिनों पहले जो चीज डूबती हुई नजर आ रही थी उसको कैसे पलट दिया है भारत। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा हुआ है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। नाटो की ना एक बहुत बड़ी ख्वाहिश थी और ये ख्वाहिश जब नाटो बना था तब से थी। नाटो चाहता था, चूंकि इसका गठन ही हुआ था रूस के खिलाफ, और रूस के खिलाफ जब हुआ था तो नाटो चाहता था जल्द से जल्द हम इसे पूरी तरीके से घेर ले, इसकी सीमा तक पहुंच जाए। और इसी चीज से रूस डरता भी था। रूस ने यूक्रेन पर हमला भी इसी बात को लेकर किया कि नाटो हमारी सीमा तक पहुंच रहा है। और ये जो मैप देख रहे हैं आप, इस मैप में आपको दिख रहा है कि उन्नीस सौ उनचास में जो देश थे जो नाटो के मेंबर बने, रूस से दूर थे, लेकिन नॉर्वे, यहाँ पर इन्होंने पहली बार एंट्री मारी, जो थोड़ा करीब पहुंचे ये रूस के। उसके बाद इन्होंने 1950 से 1990 के बीच में Germany में एंट्री मारी और 1990 से 2000 के बीच में पोलैंड में एंट्री मारी। 2000 से 2020 का समय रूस के लिए सही नहीं था, क्योंकि यहाँ पर बहुत पास पहुंच गया इस्टोनिया और लातविया तक पहुंच गया नाटो। और उसके बाद तो सबसे बुरा रहा 2022, जब स्वीडन और Finland ने अप्लाई किया और Finland को अनुमति मिल गई। यानी अब कुछ मैप इस तरीके का बन गया कि यूक्रेन ने अप्लाई किया है और रूस के पास एकदम से पहुंच गया है नाटो। रूस की सीमा और नाटो के सेना की सीमा एकदम से बहुत बड़े स्तर पर लगने लगी। जो चाहता था नाटो वही हो गया। अब ये होने के बाद नाटो ने नई करामात शुरू की है और आपको बता दें, इस करामात में नाटो ने उतार दिया है Finland के अंदर अपनी बहुत बड़ी सेना, चौदह देशों की सेना, पचहत्तर सौ सैनिक, एक हजार से अधिक गाड़ियां और 150 लड़ाकू विमान Finland में ये उतर चुके हैं। और इस युद्धाभ्यास का आयोजन Finland के रोवाजारवी में किया जा रहा है, जो यूरोप का सबसे बड़ा तोपखाना प्रशिक्षण मैदान है। और इसकी खासियत क्या है? यहाँ से रूसी सीमा की दूरी सिर्फ दो घंटे की है। Finland की जमीन पर एकदम रूस के पास पहुंच गया है नाटो की सेना। मतलब यहाँ पर रूस तो चौकन्ना हो ही गया है, कहीं ना कहीं ये जो हरकत है, ये हरकत है रूस को चिढ़ाने वाली, जिसे यही माना जाएगा कि भविष्य में उकसाने के लिए ये सारी चीजें होती हैं। Finland में अभी नाटो के इस एक्सरसाइज से कहीं ना कहीं रूस और भी ज्यादा भड़केगा। पर आपको बता दें, नाटो ऐसा लग रहा है जैसे इस युद्ध को रोकने के पक्ष में नहीं है। नाटो चाहता है कि ये युद्ध और भी तेजी से बढ़े। खैर, अभी तक स्वीडन मेंबर नहीं बना हुआ है और स्वीडन को लेकर एक और बड़ी चीज चल रही है कि तुर्की, स्वीडन जिसकी मेंबरशिप को रोक रहा है तुर्की, उसके लिए भी कहा जा रहा है अमेरिका ने एक बड़ा प्लान बनाया है। और वो प्लान क्या है? अमेरिका ने तुर्की को एफ सिक्सटीन का लालच दिया है। तुर्की अपने एफ सिक्सटीन विमानों को अपग्रेड करना चाहता है, जो अभी तक अपग्रेड नहीं किया गया है, और एफ सिक्सटीन विमान नए बेचने की बात थी, वो भी नहीं बेची गई है। पर कहा जा रहा है कि अमेरिका अब दबाव बना रहा है तुर्की के ऊपर कि अगर तुम्हें हमसे एफ सिक्सटीन विमान चाहिए तो तुम्हें स्वीडन को मान्यता देनी होगी। आपको बता दें, यानी नाटो में एक और मेंबर जुड़ जाएगा, मतलब काफी करीब पहुंच जाएगा रूस का। खैर, तुर्की भी मौका परस्त है, तुर्की भी चाहेगा ही कि ये डील पक्की हो जाए ताकि हमें मिल जाए एफ सिक्सटीन विमान। ये तो एक बहाना है। कहा जाता है कि तुर्की के ऊपर रूसी दबाव है, जिस रूसी दबाव की वजह से तुर्की अभी तक स्वीडन को घुसने नहीं दे रहा है। लेकिन अब जो लालच दिया है अमेरिका ने, इस लालच के बाद तुर्की घुसने दे देगा, यानी सीमा और भी ज्यादा आगे बढ़ जाएगी। खैर, जहां एक तरफ ये सारा खेल चल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने तहलका मचा दिया है। और ये तहलका कहाँ मचा है तो आपको बता दें, ये तहलका मचा है ग्लोबल स्टॉक मार्केट रैंकिंग में। भारत की अर्थव्यवस्था और भारत का स्टॉक मार्केट बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा था, लेकिन अचानक से हिंडनबर्ग की एक रिपोर्ट आ जाती है और हिंडनबर्ग की इस रिपोर्ट के बाद भारतीय स्टॉक मार्केट धराशायी होने लगता है। धराशायी सिर्फ अपने ही घर में नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी होने लगता है। आपको बता दें, ये नुकसान एक बड़ा नुकसान था और इस नुकसान के बाद ऐसा माना जा रहा था कि भारत को उठने में काफी वक्त लग जाएगा। कभी आगे चल रहा था पर भारत पीछे हो गया।
हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से चाहे किसी को भी फायदा हुआ हो, नुकसान भारत को ही हुआ। पर अब इधर भारत ने सारी चीजों को पछाड़ते हुए अपना मार्केट कैपिटल कर लिया है तीन दशमलव तीन एक ट्रिलियन का। ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं लिस्ट, सबसे ज़्यादा इस वक्त है अमेरिका का, और अमेरिका के पास करीब चौवालीस ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैपिटल है। तो वहीं China का 10 ट्रिलियन डॉलर का, जापान का 5, हांगकांग का 5, भारत का तीन दशमलव तीन एक, तो वहीं France का तीन दशमलव दो चार। भारत पहले France से आगे था, लेकिन हिंडनबर्ग के कारनामे के बाद भारत धड़ाधड़ नीचे गिरा था। पर अब अचानक से भारत ने वापसी की है और अपने पांचवें पोजीशन को फिर से हासिल कर लिया है। तो अब सवाल उठता है कि अचानक से ऐसा क्या होने लगा कि गिरता हुआ मार्केट वापस से रफ्तार पकड़ रहा है और ग्लोबल शेयर मार्केट में भारत की पोजीशन पांचवी आ रही है। तो आपको बता दें, एक तो अदानी ग्रुप के शेयरों में काफ़ी सुधार देखने को मिल रहा है और दूसरा, इन दो तीन महीनों में भारत के मार्केट में बहुत ज़्यादा निवेश देखने को मिल रहा है। कहा जा रहा है कि फॉरेन इन्वेस्टर्स करीब छह दशमलव तीन बिलियन डॉलर लास्ट दो महीने में लगा चुके हैं भारत के अंदर, और ये रफ्तार धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है। कई सारे फॉरेन ब्रोकर हैं जो ये कह रहे हैं कि भारत के ऊपर हम दाव लगा सकते हैं, इसलिए लगा सकते हैं क्योंकि भारत की जीडीपी स्थिर मानी जा रही है इस मंदी के समय में भी। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।